नमस्कार, NewsClick में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम इतिहास के पन्ने मेरी नज़र से। इतिहास में कुछ घटनाएं त्रासदी के तौर पर याद बनकर रह जाते हैं। वक्त के साथ ऐसे वारदातों की महत्वता मात्र घटनाक्रम की वजह से नहीं होती, परंतु इन वाक्यों ने किसी तरह की राजनीतिक और सामाजिक सोच में परिवर्तन ट्रिगर किया है, उसकी वजह से होती है। एक राष्ट्र के जीवन में 20 वर्ष बहुत ही कम समय होता है, लेकिन 2002 से 2022 के बीच भारत ने बहुत लंबी दूरी तय कर ली है। जहां तक किस बात को पॉलिटिकली और सोशली करेक्ट या इनकरेक्ट माना जाता है, उस पर्सपेक्टिव से इन दो दशकों में मुझसे पहले की पीढ़ी अपनी यादों को साथ लेकर चली गई है। मेरी पीढ़ी को यादें अभी भी ताजी हैं। हमारे बाद के जनरेशन के मेमोरीज थोड़ी सी डिफ्यूज्ड या फिर अभी भी अनफॉर्म्ड हैं, और उसके बाद की पीढ़ी की 2002 के इन घटनाओं का कोई मेमोरी नहीं है। वे इस त्रासदी को या ट्रेजेडी को पोस्ट ट्रुथ युग के वर्जन्स के आधार पर ही जानते हैं। 27 फरवरी 2002 और उसके बाद कई महीनों तक चलने वाली घटनाएं भारतीय राजनीतिक इतिहास की उन तारीखों में से एक है जो इतिहास में केवल एक वाटरशेड दिन नहीं है। उस दिन की घटनाओं ने न केवल सांप्रदायिक हिंसा के सबसे भयानक चरणों में से एक को जन्म दिया, बल्कि भारतीय राजनीति में modi युग की शुरुआत की, जब राज्य की नीति में धर्म की प्रत्यक्ष भूमिका स्वीकार्य या फिर एक्सेप्टेबल हो गई। इन हिंसक घटनाओं का अयोध्या से संबंध था और ये राम जन्मभूमि आंदोलन के दौरान सबसे बड़ा एक राज्य में सांप्रदायिक नरसंहार था। उस समय ऐसा प्रतीत होता था कि लगभग दो दशकों तक चलने के बाद आंदोलन की मोबिलाइजिंग कैपेसिटी समाप्त हो गई है। कई लोगों की धारणा में बाबरी मस्जिद के डेमोलिशन ने हेट सिंबल को हटा दिया और 1992 के बाद मास मोबिलाइजेशन करने में संघ परिवार को दिक्कतें हो रही थी।
लेकिन गोधरा में साबरमती एक्सप्रेस पर हुए हमले ने न केवल राम मंदिर आंदोलन को पुनर्जीवित किया, बल्कि मुसलमानों के खिलाफ नफरत फैलाने वाली अभियान को नई हवा भी दिया। 1992 में बताया गया था कि बाबरी मस्जिद का डेमोलिशन जायज था, क्योंकि बाबर के आदेश पर राम मंदिर को तोड़कर उसी जगह पर एक मस्जिद बनाई गई थी। ये बात अलग है कि सुप्रीम कोर्ट ने अपने 2019 के जजमेंट में इसको एक्सेप्ट नहीं किया। ठीक उसी तरह से डिसइंफॉर्मेशन के बेसिस पर यह तुरंत मान लिया गया था कि godhra kand में मुसलमानों का ही हाथ था। इसीलिए इस घटना के बाद जो gujarat में मुसलमानों पर हमले हुए वे जस्टिफाइड थे। सुनने में आश्चर्य होगा आपको, परंतु ऐसा ही हुआ था 1998 में, जब अटल बिहारी वाजपेयी प्रधानमंत्री बनने, बने थे एनडीए गठबंधन पर, तब सरकार ने अपना नेशनल एजेंडा ऑफ गवर्नेंस बनाया था, पूरे कोalition पार्टनर्स के साथ एग्रीमेंट हुआ था। उस नेशनल एजेंडा ऑफ गवर्नेंस में BJP के तीन प्रमुख कंट्रोवर्शियल मुद्दे सरकार के प्रोग्राम के बाहर थे। यूनिफॉर्म सिविल कोड का इंपोजिशन, आर्टिकल 370 का अब्रोगेशन और राम मंदिर का निर्माण, ये एनडीए सरकार के एजेंडा में नहीं था, BJP ने बैकसीट पर रख दिया था। 2002 में उस समय भी वाजपेयी प्रधानमंत्री थे और जब godhra kand हुआ था तब राम सेवक वीएचपी के एक कार्यक्रम में भाग लेकर अयोध्या से लौट रहे थे। godhra kand और gujarat के दंगों की वजह से अयोध्या मुद्दा राष्ट्रीय स्तर पर फिर से लौटा, लेकिन साथ ही मुस्लिम्स को एलियनेट करने की प्रक्रिया ने गति पकड़ी। प्राइम मिनिस्टर narendra modi, जो उस समय gujarat के मुख्यमंत्री थे, उन्होंने उस समय एक टेलीविजन इंटरव्यू में कहा था, क्रिया प्रतिक्रिया की चेन चल रही है, हम चाहते हैं कि ना क्रिया हो और ना प्रतिक्रिया। गोधरा में जो हुआ इससे देश में सदमा पहुंचना स्वाभाविक था। गोधरा के इस इलाके में लोगों की क्रिमिनल टेंडेंसीज रही हैं और अब ये जघन्य अपराध की प्रतिक्रिया हो रही है। बिना पलक झपकाए उन्होंने Newtonian third law of motion को इन्वोक किया। Every action has an equal and opposite reaction.
मुख्यमंत्री होने की रिस्पॉन्सिबिलिटी उन्होंने नहीं निभाई। राइट्स प्रिवेंट करने के लिए टाइम पे कदम नहीं उठाए गए। 2002 के gujarat विधानसभा चुनावों में modi ने विभाजनकारी अभियान चलाया। उन्होंने मुसलमानों के लिए रिलीफ कैंप्स को बच्चा पैदा करने वाली फैक्ट्रियां बताईं। हर मुसलमान को देशद्रोही करार दिया गया। जब दूसरे राज्यों में भारतीय और यहां तक कि gujarat में भी कई लोगों ने मुसलमानों के खिलाफ दंगे और हिंसा की निंदा कर रहे थे, modi ने गौरव यात्रा की। उन्होंने पूछा, ये शर्म की बात कहां है? घटनाएं तो गर्व करने की बात है। उन्होंने भारी बहुमत से चुनाव जीता और इन घटनाओं के कारण narendra modi का राष्ट्रीय स्तर पर उदय हुआ। मैंने 2013 में प्रधानमंत्री की जीवनी लिखी थी। उसमें कहा था, आर्ग्यू किया था कि यदि godhra kand नहीं हुआ होता और उसके बाद हिंसा नहीं होती तो narendra modi इतने महत्वपूर्ण नेता नहीं बन पाते। इसके पीछे कारण यह है कि हमें याद रखना होगा कि modi ने केशुभाई पटेल की जगह भारतीय जनता पार्टी की मुख्यमंत्री के तौर पर तब लिया था जब BJP की लोकप्रियता गिर रही थी। godhra kand के पूर्व साढ़े चार महीने में चीफ मिनिस्टर के रूप में modi ने अपनी पार्टी की पॉपुलैरिटी को इंप्रूव करने में नाकाम रहे थे, लेकिन उस घटना और उसके बाद हुए दंगों ने सब कुछ बदल दिया। 2002 में gujarat की घटनाओं ने modi को मौका दिया, हर मुसलमान को देखकर लोगों को कन्विंस किया कि या तो आप डर जाएं या फिर उनको संदेह की निगाह से देखें। इस बात को उन्होंने जस्टिफाई किया अपने पॉलिटिकल डिस्कोर्स के द्वारा। दुश्मनों की सूची में गैर मुस्लिम्स भी जोड़े गए, राजनीतिक दलों और उनके नेताओं उनको जोड़ा गया, सिविल सोसाइटी के मेंबर्स और मीडिया, हम जैसे लोग, इन सबको अपनी सूची में शामिल किया गया। विक्टिमहुड की राजनीति इंट्रोड्यूस किया गया। हर डेफिशिएंसी के लिए मुसलमान और अन्य अल्पसंख्यकों को रिस्पॉन्सिबल बताया गया। किसी की अपीजमेंट ना होते हुए भी, जैसा कि सच्चर कमेटी के रिपोर्ट में स्पष्ट लिखा है, BJP के अलावा सारे पार्टीज को एक्यूज किया गया कि ये तुष्टिकरण की राजनीति करते हैं। दंगों में एहसान जाफरी की हत्या की गई, चर्चा उस पर अभी भी काफी होती है।
संसद के वो एक पूर्व सदस्य थे। इसके अलावा स्वतंत्रता सेनानी और एक साहित्यकार भी थे, ट्रेड यूनियनिस्ट भी थे। 1969 के सांप्रदायिक दंगों में उनका घर जला दिया गया था और उनका परिवार ने एक रिलीफ कैंप में जाके शरण लिया था। उन्होंने अहमदाबाद में लगभग ठीक उसी जगह पर अपना मकान का पुनर्निर्माण किया और Bohra housing association Gulberg society की स्थापना की। 1969 के दंगों के कारण एहसान जाफरी ने सेकुलर राजनीति में सक्रिय हो गए, गरीबों की बात करने लगे। लेकिन जब उन पर मॉब ने अटैक किया तो जाफरी साहब ने पुलिस की सहायता मांगी, कई फोन किए, लेकिन कोई नहीं आया। एहसान जाफरी के साथ gujarat की पॉलिटिक्स का एक फैसेट भी कमजोर पड़ गई। उनकी राजनीति गरीबों और पिछड़ों पर फोकस्ड रहती थी। gujarat में असेंबली चुनाव 2022 के अंत में फिर से होने वाले होंगे। क्या जाफरी ब्रांड की राजनीति का रिवाइवल हो पाएगा? अक्सर BJP ने उन लोगों पर हमला किया जिन्होंने 2002 में modi की भूमिका के लिए आलोचना की या फिर अभी भी करते हैं। राइट्स में उनकी कल्पेबिलिटी को पॉइंट आउट करते हैं। modi के सपोर्टर्स के अनुसार उनके क्रिटिक्स 1984 के सिख विरोधी दंगों के दौरान कांग्रेस की भूमिका पर उस पर तो चुप रहते हैं, उनका ये एक्यूजेशन है। ये आरोप लेकिन सरासर झूठ है, क्योंकि 1984 में कांग्रेस की भूमिका को उजागर करने में सिविल सोसाइटी और मीडिया और ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन का बहुत बड़ा हाथ था। मैं पर्सनली नागरिक एकता मंच और People's Union for Democratic Rights जैसे ऑर्गेनाइजेशंस के साथ एसोसिएटेड था। रिलीफ कैंप्स के अलावा एक किताब भी पब्लिश की थी, छोटी सी बुकलेट थी लेकिन बहुत महत्वपूर्ण, हु आर द गिल्टी, ये थी नाम की ये पुस्तिका की नाम। लेकिन इससे ज्यादा अहम बात यह है, और मैं कांग्रेस के रोल को नजरअंदाज नहीं कर रहा हूं या फिर जस्टिफाई नहीं कर रहा हूं, 1984 और 2002 दो बिल्कुल अलग किस्म के इंसिडेंट्स थे और सत्ता का रोल भी भिन्न था। सबसे अहम डिफरेंस तो ये है, कांग्रेस और राजीव गांधी ने एंटी सिख पोग्रोम और उसके बाद के लोकसभा चुनाव के बाद एंटी सिख सेंटिमेंट्स को बढ़ाया नहीं था या फिर उसका बढ़ावा नहीं दिया था।
इन कॉन्ट्रास्ट BJP और modi की पूरी राजनीति ने 2002 से उत्पन्न जो दूरी बढ़ी उसको सिर्फ वाइडन किया। दूसरी बात, modi का gujarat riots का जस्टिफिकेशन आइडियोलॉजिकली ड्रिवन था। इसके विपरीत कांग्रेस का गुस्सा पर्सनलाइज था। पोस्ट असैसिनेशन राइट्स इंदिरा गांधी की हत्या का बदला वो भावना से ड्रिवन था। सिविलाइजेशनल इश्यूज नहीं थे 1984 के वायलेंस के पीछे, जबकि 2002 और उसके बाद के नैरेटिव में हमेशा से रहे हैं। godhra kand और gujarat राइट से ट्रिगर्ड राजनीति ने कम्युनल प्रेजुडिस बहुत ही डीपन करके छोड़ा है हमारे पूरे देश में। लेकिन भारत के डाइवर्सिटी के पीछे भाईचारा का भी एक बहुत लंबा इतिहास है, कई सदियों पुरानी है ये ट्रेडिशन। उस अनेकता में एकता को यूनिवर्सली एस्टैब्लिश करना आज के जनरेशन्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। godhra kand और gujarat riots इतिहास ही रहें, नए भारत की नींव ना बने। नमस्कार।